Good morning. हम राजस्थान के बारे में पढ़ते हैं। Rajasthan GK का बहुत बड़ा रोल है आपके एग्जाम के अंतर्गत, और राजस्थान में हम बहुत अच्छे नंबर भी ला सकते हैं और राजस्थान के कारण पीछे भी रह सकते हैं। अब पीछे क्यों रहते हैं और बहुत अच्छे नंबर कैसे ला सकते हैं, इसके बारे में हम थोड़ी बहुत मैं आपको यहाँ पर ये जानकारी बता देता हूँ। अच्छे नंबर कैसे लाने हैं और कैसे हम दूसरों से भी और आगे जा सकते हैं। रट करके भी कोई चीज़ कभी नहीं हो सकती है, केवल हमें इसको समझना है। राजस्थान को समझ करके इसके आंसर कैसे दें, तो पहले सबसे पहले हमें राजस्थान की स्थिति के बारे में जानकारी, जानकारी होनी चाहिए कि राजस्थान वास्तविकता में भारत के अंतर्गत है तो कहाँ पर है, इस पृथ्वी के ऊपर है तो कहाँ पर है, क्या पोजीशन में है, कैसी स्थिति में। राजस्थान का नक्शा हमें पूरी तरह से ध्यान होना चाहिए ताकि कोई भी चीज़ अगर आपसे पूछी जाए तो उसका आंसर बहुत ईजी वे के अंतर्गत आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन में आपको राजस्थान के बारे में सबसे पहले शुरुआत ही आपको पूछता हूँ और आपको ही आंसर देना है कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो हमें आंसर इसका क्या निकलेगा। जैसे आपसे क्वेश्चन आता है कि राजस्थान ग्लोब के ऊपर कहाँ पर स्थित है। अब कहाँ पर मैं यहाँ पर आंसर मैं दे रहा हूँ कौन सी दिशा में है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है राजस्थान ग्लोब पर कहाँ पर है, तो आपको जब तक ग्लोब की जानकारी नहीं है तब तक आप इसका आंसर नहीं दे सकते। दूसरा क्वेश्चन, राजस्थान भारत में किस दिशा में स्थित है। भारत वाला तो फिर भी आप लोगों ने पढ़ा हुआ होगा, रटा हुआ होगा, रट करके इसका आंसर कभी नहीं निकलेगा। तो पहली चीज यहाँ पर कि ग्लोब और भारत, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि ग्लोब पर कहाँ है, तो पहले तो हमें जानकारी क्या होनी चाहिए ग्लोब की, ग्लोब किसे कहते हैं और फिर यहाँ पर ग्लोब में कहाँ पर होगा उसके आधार पर आंसर निकलेगा। तो ग्लोब के बारे में आपको सबसे पहले, जबकि नहीं दिया हुआ आपके कोर्स में नहीं दे रखा है कि आपको ग्लोब के बारे में पढ़ो, बट राजस्थान का अगर आपको आंसर निकालना है तो आपको ग्लोब के बारे में पहले जानकारी आपको करनी पड़ेगी, तब जाकर के उसका आंसर आप निकाल सकोगे। तो मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा भी डिटेल कुछ नहीं बता रहा हूँ, एक सिंपल ग्लोब आप लोगों ने सबने देखा है, हम सब यहाँ पर स्कूल के अंतर्गत पढ़े और स्कूल के अंतर्गत आप लोगों ने देखा है कि टेबल पर रखा होता है, प्रिंसिपल के टेबल के ऊपर भी या ज्योग्राफी वाले टीचर के पास में रहता है। एक पृथ्वी का मॉडल है, पृथ्वी को हम किस प्रकार से पढ़ सके उसके लिए एक मॉडल बनाया गया और मॉडल को ही या उसी प्रारूप को ही ग्लोब के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर पृथ्वी के इस मॉडल को हम यहाँ पर लेकर के पढ़ते हैं। अब ये पढ़ेंगे कि राजस्थान वहां पर कहाँ पर है और भारत कहाँ पर है, इसका आंसर उसी के माध्यम से निकलेगा और तब जाकर के बहुत इजी वे के अंतर्गत आप उसका आंसर दे सकेंगे।
ये ग्लोब के रूप में इसको हम यहाँ पर एक गोला बना करके इसको प्रदर्शित कर सकते हैं। ग्लोब के अंतर्गत सबसे पहली चीज ग्लोब की दिशाओं को आपको इंडिकेट करना है। अब किसी गोले के अंतर्गत दिशाएं कैसे प्रदर्शित करें, आप कॉपी में भी गोला बना करके उसमें दिशा लिखना चाह रहे हैं तो कैसे लिखें, तो दिशा इंडिकेट करने का एक बहुत सिंपल सा तरीका है। आपके मुंह के आधार पर कभी भी दिशाओं को प्रदर्शित मत करना, आपके हाथों के आधार पर, आपके हाथों के आधार पर किसी भी स्थान पर, किसी भी गोले पर, कहीं पर भी, चाहे बोर्ड पे हो चाहे क्लास के अंतर्गत आप अपने पेपर कर रहे हो, तो भी आपके हाथों की दिशा के आधार पर उसकी दिशाओं को इंडिकेट कर सकते हैं कि कौन सी दिशा किस के अंतर्गत है। अब कैसे हाथों के आधार पर दिशा बता सकेंगे, तो यहाँ पर हाथ आपका राइट हैंड, राइट हैंड ये वाला मेरा राइट हैंड है, राइट हैंड की तरफ सदैव पूर्व दिशा होती है। आपका मुंह किधर भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपका राइट हैंड की तरफ हमेशा क्या लिखा जाएगा, पूर्व दिशा, और लेफ्ट हैंड की तरफ अर्थात लेफ्ट हैंड की तरफ सदैव पश्चिम दिशा। तो इस तरह से ये मैंने गोले के ऊपर, ये मेरे राइट हैंड की तरफ पूर्व दिशा और लेफ्ट हैंड की तरफ पश्चिम दिशा। अब गोले के ऊपर की ओर हमेशा उत्तर दिशा होगी और गोले के नीचे की तरफ सदैव दक्षिण दिशा। तो इस प्रकार से यहाँ पर गोले के ऊपर ये चार दिशाएं हो गई, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। पूर्व दिशा राइट हैंड की तरफ, पश्चिम दिशा लेफ्ट हैंड की तरफ, और गोले के ऊपर सदैव उत्तर और गोले के नीचे सदैव दक्षिण दिशा। इस प्रकार से यहाँ पर ये गोले के ऊपर चार दिशाएं प्रदर्शित हो जाती है। अब आते हैं पृथ्वी के इस ग्लोब पर पृथ्वी को पढ़ने के लिए, पृथ्वी की बहुत सारी स्थितियां समझने के लिए हमने दो तरह की लाइनों की कल्पना की। रियल में पृथ्वी पर वो नहीं है, केवल हमने उसके ऊपर कल्पना की और उन दोनों काल्पनिक रेखाओं को नाम दिया है अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा। अब अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा किसे कहते हैं? अक्षांश, क्योंकि हम यहाँ पर राजस्थान पे आएंगे तभी जाकर के वो सब चीजें आपको क्लियर होगी। अक्षांश और देशांतर रेखा, पहले हम यहाँ पर ले लेते हैं अक्षांश रेखा, जिसको लेटीट्यूड भी कहा जाता है। अक्षांश रेखा पृथ्वी के ग्लोब पर खींची गई वह काल्पनिक रेखा, रियल में नहीं, ये ध्यान रखना है, ये रियल में नहीं है, ये इमेजिन लाइन है, काल्पनिक रेखा है जो ग्लोब पर ही हमने काल्पनिक रूप से बना रखी है। अब ये किधर से किधर खींची जाती है? पूर्व से पश्चिम की ओर, अर्थात ग्लोब पर पूर्व से पश्चिम की ओर खींची गई इन काल्पनिक रेखाओं को अक्षांश रेखा के नाम से जाना जाता है। क्लियर माइंड में? यहां पर ध्यान रखिए सिंपल सा कि अक्षांश रेखा क्या होती है, लेटीट्यूड किसे कहते हैं। तो पृथ्वी के ग्लोब पर पूरब से पश्चिम की ओर खींची गई काल्पनिक रेखाओं को अक्षांश रेखा कहते हैं। अब ये अक्षांश रेखा के मान आप लोगों ने पढ़े होंगे, कहीं पर जीरो पढ़ा है, कहीं एक भी है, दो डिग्री, तीन डिग्री, दस डिग्री, बीस डिग्री। तो ये क्या चीज़ है, ये मान कहाँ से आया और कैसे निकाला गया है? यहाँ पर देखिए इनका मान कैसे आता है। पृथ्वी एक गोलाकार संरचना है, आप लोगों ने पढ़ा होगा गोले का केंद्र बिंदु सदैव गोले के अंदर, गोले के अंदर बीचों बीच पाया जाता है, बाहर की ओर कभी भी उसका केंद्र नहीं होता है। जैसे एक फुटबॉल है तो फुटबॉल का केंद्र बिंदु सदैव फुटबॉल के अंदर होगा, फुटबॉल की सतह पर कभी भी नहीं होता है। तो इसी तरह से पृथ्वी का केंद्र बिंदु पृथ्वी के अंदर है, तो पृथ्वी के केंद्र बिंदु के रिलेटेड, पृथ्वी के केंद्र बिंदु के सापेक्ष कोण के आधार पर, अर्थात केंद्र से कितने डिग्री के कोण पर वो लाइनें खींची जा रही है, वह रेखा उतने ही डिग्री की मानी जाती है। तो यहाँ पर बात करते हैं, ये मैंने लाइन बिल्कुल इसके ऊपर खींच रखी है, ये इसका केंद्र बिंदु है। तो केंद्र बिंदु के रिलेटेड अगर इस एंगल को हम ज्ञात करें तो ये केंद्र बिंदु के रिलेटेड एंगल या तो जीरो डिग्री आएगा या फिर 180 डिग्री। जैसे डी लेकर के हम यहाँ पर ज्ञात करें तो ये लाइन के ऊपर अगर वहां पर डी को रखते हैं तो ये जीरो डिग्री या 180 डिग्री जिसको कहते हैं। इसलिए ये जो जीरो डिग्री का कोण केंद्र के रिलेटेड बना रहा है, इस अक्षांश रेखा को हमने नाम दिया है जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। तो अब यहाँ पर आपके ये क्लियर होना चाहिए कि इसको हमने जीरो डिग्री अक्षांश रेखा क्यों कहा। तो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा इसलिए कहा है क्योंकि यह अक्षांश रेखा पृथ्वी के केंद्र के सापेक्ष जीरो डिग्री के कोण पर खींची गई है, इस कारण से उस अक्षांश को जीरो डिग्री अक्षांश के नाम से जाना जाता है। इसी जीरो डिग्री अक्षांश का हमने और नाम रखा है भूमध्य रेखा, और इसी को विषुवत रेखा भी कहते हैं, और इसे ही english में इक्वेटर के नाम से जाना जाता है। तो देखिए क्वेश्चन यहाँ पर आपको इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं कि जीरो डिग्री अक्षांश रेखा का अन्य नाम क्या है, तो विषुवत रेखा, उसी का दूसरा नाम क्या हो गया भूमध्य रेखा, और उसी को english में क्या बोलते हैं इक्वेटर। तो आपको वहां पर हिंदी english में भी दे सकते हैं इक्वेटर क्या है, तो इक्वेटर का नाम ही क्या हो गया है भूमध्य रेखा। अब क्वेश्चन आता है भूमध्य रेखा किसे कहते हैं, तो वह अक्षांश रेखा, अब देखिए आप समझिए सिंपल सा, वह अक्षांश रेखा जिसके कारण पृथ्वी दो बराबर भागों में विभक्त हो जाती है, अर्थात जिस अक्षांश के कारण पृथ्वी कितने भागों में बट गई, दो भागों में, उस अक्षांश रेखा को जीरो डिग्री अक्षांश के नाम से जाना जाता है। जीरो क्यों कह रहे हैं जो तो मैंने आपको बताया, जीरो डिग्री इसलिए कहा गया कि ये पृथ्वी के केंद्र के रिलेटेड कितने डिग्री का एंगल बना रही है, जीरो डिग्री का, तो पूरे पूरे दो बराबर भाग हो गए, इस कारण से इसे भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। ये भाग देखिए यहाँ से इस लाइन से ऊपर का भाग उत्तर दिशा का भाग है, इसलिए इसे उत्तरी गोलार्ध, क्योंकि अब पूरा गोला नहीं रहा है, गोले का आधा भाग हो गया, इसलिए इसको बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध। और ये आधा भाग निश्चय हो गया और ये नीचे का भाग दक्षिण है, ये दक्षिणी गोलार्ध के नाम से जाना जाएगा। तो जिस अक्षांश के कारण पृथ्वी दो बराबर भागों में विभक्त होती है, उस अक्षांश को जीरो डिग्री अक्षांश या भूमध्य रेखा के नाम से जाना जाता है। क्लियर? अब मान लीजिए मैं एक अक्षांश रेखा यहां पर बनाता हूं, ये मैंने एक लाइन और खींच दी, ऐसे ही मैंने यहां पर एक और रेखा यहां बना दी। अब मैं इनको कितना डिग्री नाम दूं, तो मेरी इच्छा से कोई डिग्री नाम नहीं आएंगे, ना आपकी इच्छा से आएगा। यहां पर डिग्री का मतलब हम उसको तभी डिग्री लिख सकेंगे जब उसका मान इस पृथ्वी के केंद्र के रिलेटेड कितने डिग्री के कोण पर वह रेखा बन रही है। अब देखो मैंने यहां से यहां मिलाया तो ये एक कोण बन गया, एंगल बन गया। अब ये एंगल कुछ न कुछ तो इसका मान होगा, जो भी मान हो इसका, दस हो, पांच हो, पंद्रह हो, पच्चीस हो, तीस हो, कुछ भी हो, जितने डिग्री का कोण ये बन रहा है केंद्र के रिलेटेड, ये अक्षांश रेखा उतने ही डिग्री की मानी जाएगी। अब यहां पर इस अक्षांश रेखा का भी अगर बात करें तो ये यहां पर ये देखिए एक कोण बन रहा है, ये जितने डिग्री का कोण बन गया ये अक्षांश रेखा उतने डिग्री की हो गई। इस प्रकार से यहां पर हम अगर कोई कल्पना की यहां पर करें इस बिंदु पर कि ये अक्षांश रेखा यहां है, तो यहां से लेकर यहां पर हम इसको केंद्र को मिलाते हैं तो ये कितने डिग्री का कोण बन गया, नब्बे डिग्री का। ये बिल्कुल अक्षांश रेखा यहां से लेकर ये कितने डिग्री का कोण हो गया, ये नब्बे डिग्री का हो गया। तो ये जो अक्षांश रेखा बिल्कुल यहां बनाई जा रही है ये कितने डिग्री अक्षांश मानी जाएगी, नब्बे डिग्री। तो इस तरह से अक्षांश रेखाओं का मान पृथ्वी के केंद्र के रिलेटेड बनने वाले कोण के आधार पर उतने डिग्री के रूप में ये अक्षांश रेखा मानी जाती है। तो अब उत्तर की ओर हम देखते हैं मैक्सिमम कितने डिग्री का कोण बन रहा है, नब्बे डिग्री का। इसलिए उत्तरी गोलार्ध में अक्षांश रेखाओं का अधिकतम मान कितना होता है, नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश। सेम स्थिति हम अगर दक्षिण के अंतर्गत देखते हैं तो यहाँ पर भी ये नब्बे डिग्री का कोण बन गया, इसलिए दक्षिण के अंतर्गत भी अक्षांश रेखाओं का अधिकतम मान कितना हो गया, नब्बे डिग्री। इस प्रकार से अधिकतम चाहे अक्षांश रेखाओं का किसी भी दिशा के अंतर्गत मान पूछा जाए, कभी भी इन दोनों को काउंट नहीं करना है, बल्कि अलग अलग सेपरेट रखना है। नब्बे डिग्री ही अक्षांश रेखाओं का अधिकतम मान होता है, उत्तर की ओर भी नब्बे डिग्री और दक्षिण की ओर भी नब्बे डिग्री ही अधिकतम मान होता है। तो इस प्रकार से अक्षांश रेखाओं का अधिकतम मान कितना हो गया, नब्बे डिग्री अक्षांश रेखा, उत्तर की ओर उत्तरी अक्षांश और दक्षिण की ओर दक्षिणी अक्षांश।
क्लियर? अब बात आती है कि यहां पर हर एक अक्षांश को वापस किस में डिवाइड किया गया। मान लीजिए ये जीरो डिग्री अक्षांश है और यहां पर एक डिग्री अक्षांश है, तो इन दोनों के बीच में ये जगह है, तो हर एक अक्षांश को वापस मिनट में विभाजित किया गया। जैसे एक घंटे को हम मिनट में विभाजित करते हैं, वैसे ही यहाँ पर हर डिग्री अक्षांश को वापस किसमें विभाजित किया गया है, मिनट में। तो जिस तरह से एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट, वैसे ही एक डिग्री के अंतर्गत साठ मिनट पाए जाते हैं। तो इस तरह से ये बीच में जगह है तो इसको वापस कितने भागों में विभाजित कर दिया है, साठ भागों के अंतर्गत। और ये साठ भाग किस नाम से जाने जाएंगे, ये साठों भाग मिनट के नाम से जाने जाते हैं। तो अब आप देखिए, कभी भी आपको लिखना होता है आधा, जैसे हमने पढ़ा है साढ़े तेईस, साढ़े तेईस को हम इस तरह से लिखते हैं, तेईस एक बटा दो। अब आपको तेईस को मिनट के अंतर्गत लिखना है तो तेईस तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा। अब आधे भाग की बात करें, आधे में आप लोगों ने पढ़ा है कि आधा हमने पचास मानते हैं कि सौ का आधा होता है पचास, परंतु यहाँ सौ नहीं है, यहाँ पर मिनट कितने हैं, साठ। इस कारण से यहाँ पर जब भी आधा लिखोगे तो तीस डिग्री तो पूरा। अब यहाँ पर आधे का मतलब हो गया तीस, क्योंकि यहाँ पर पचास लिखते ही आपका गलत हो जाएगा। मिनट यहाँ पर साठ होता है, इस आधार पर आपको यहाँ पर आधा जब भी लिखना है तो वो तीस लिखा जाएगा, ना कि पचास। इसलिए साढ़े तेईस, साढ़े छियासठ कुछ भी अगर यहाँ पर आता है आधे वाला मान, तो आधे मान के अंतर्गत आपको तीस के अंतर्गत ही उसको डिवाइड करते हुए उसको लिखना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर साढ़े तेईस को मैं तेईस डिग्री तीस मिनट भी लिख सकता हूँ, या फिर इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीजें हैं, वो ध्यान रखना है। अब ये तो हो गया, इस प्रकार से हमने पृथ्वी के गोलार्ध को, पृथ्वी को दो भागों में बांट दिया, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध अक्षांश रेखाओं के माध्यम से। अब वापस मैं शुरुआत करता हूं। अक्षांश रेखा क्या है, तो पृथ्वी के ग्लोब पर खींची गई वह काल्पनिक रेखा जो पूरब से पश्चिम को मिलाती है, तो पूरब से पश्चिम की ओर मिलाने वाली काल्पनिक रेखाओं को अक्षांश रेखाओं के नाम से जाना जाता है। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा किसे कहते हैं? वह अक्षांश रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभक्त करती है, उस अक्षांश रेखा को जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के नाम से जाना जाता है। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को ही भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा और इक्वेटर के नाम से जाना जाता है। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के कारण उत्तर का भाग उत्तरी गोलार्ध कहलाता है और दक्षिण का भाग दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। इस प्रकार से पृथ्वी दो बराबर भागों में, आधा गोला ऊपर उत्तरी गोलार्ध, आधा भाग नीचे दक्षिणी गोलार्ध के अंतर्गत विभक्त हो जाता है। फिर यहाँ पर एक डिग्री में कितने मिनट होते हैं? एक डिग्री के अंतर्गत साठ मिनट होते हैं। इस प्रकार से हर डिग्री के अंतर्गत साठ मिनट। तो यहाँ पर आप ध्यान रखना है, जब भी डिग्री लिख रहे हैं 59 तक तो डिग्री लिखी जाएगी, और जो साठवां डिग्री अगर यहाँ पर साठ, सॉरी, जो 59 तो मिनट लिखेंगे, और जो साठवां मिनट आएगा, साठवां मिनट, साठ मिनट कभी नहीं लिखेंगे, उसको अलग से डिग्री के रूप में प्रदर्शित किया जाएगा। जैसे मान लीजिए तेईस डिग्री और उनसठ मिनट, तब तक तो यहाँ पर लिख दिया तेईस डिग्री और उनसठ मिनट हो गया, परंतु अगर तेईस डिग्री और साठ मिनट हो गया तो अब वहां पर आप तेईस डिग्री और साठ मिनट कभी नहीं लिखेंगे, बल्कि हम इसको क्या लिखेंगे, चौबीस डिग्री। तो इस तरह से साठ आते ही वो नया डिग्री आ जाएगा और उनसठ तक वह मिनट के रूप में जाना जाता है। ठीक है, अब यहां पर भारत इसके अंतर्गत कहां पर है और राजस्थान कहां पर है, ये देखिए आप इस तरह से ये जो रेखा एक यहां पर ये रेखा मान लीजिए साढ़े तेईस डिग्री के कोण पर है, साढ़े तेईस डिग्री के कोण पर यह है, और साढ़े तेईस डिग्री कौन से गोलार्ध में है? उत्तरी गोलार्ध में। उत्तरी गोलार्ध के साढ़े तेईस डिग्री को हमने नाम दे रखा है कर्क रेखा। क्यों दे रखा है ये सब चीजें हम आगे और पढ़ेंगे, अभी केवल मैं आपको सिंपल यहाँ पर शॉर्ट में बता, बता रहा हूँ कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश का नाम क्या है, कर्क रेखा। ऐसे ही साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में भी अक्षांश है, इस साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को नाम दिया गया है मकर रेखा। ये मकर कर्क सब समझाऊंगा मैं आपको जब जहां पर जो आएगा उसके अनुसार। अभी केवल के साढ़े तेईस दक्षिण में मकर और साढ़े तेईस डिग्री उत्तर के अंतर्गत कर्क रेखा। अब बात आती है इनमें राजस्थान कहां पर है, भारत कहां पर है। यहां पर देखिए भारत की स्थिति, ये हमारा यहां पर भारत आ गया। अब देखो आप भारत, पहली चीज ये भारत यहां पर आ गया, तो भारत किस गोलार्ध के अंतर्गत स्थित है, आपके सामने है ग्लोब। यहाँ पर ग्लोब में ये भाग जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है, जिसके कारण ये भाग उत्तर का उत्तरी गोलार्ध बना, नीचे का दक्षिणी गोलार्ध बना। तो अब बताइए भारत उत्तरी गोलार्ध में है या दक्षिणी गोलार्ध में? तो ऑटोमेटिक हमें समझ में आ रहा है कि भारत ग्लोब पर उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। अब भारत में ही राजस्थान है, तो नेचुरल राजस्थान भी कौन से गोलार्ध में हो गया, उत्तरी गोलार्ध में। क्लियर यहाँ पर। अब बात करते हैं आगे, उत्तरी गोलार्ध में भारत है, राजस्थान भी है। अब यह कौन सी दिशा में है? दिशाएं कितनी होती है आप लोगों को पता है?
दिशाएं होती है दस, चार दिशाओं लेकर नहीं बैठना है, दसों दिशाएं गानों के अंतर्गत भी आता है, दसों दिशाएं, अर्थात दिशाओं की संख्या कितनी है? दस। कौन कौन सी वो मैं समझा देता हूं। यहाँ पर चार दिशाएं तो अभी मैंने आपको बताई, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। अब देखिए चौथी दिशा, पांचवी दिशा ये वाली, ये न तो पूर्व में है न उत्तर में है, बल्कि दोनों के बीच में है। दोनों के बीच में होने के कारण इस दिशा को उत्तर पूर्व दिशा के नाम से जाना जाएगा। फिर एक दिशा ये सेम उत्तर और पश्चिम के बीच में है, इस कारण से इसको क्या कहेंगे? उत्तर पश्चिम दिशा। क्योंकि न उत्तर में है न पश्चिम में, इसलिए इस दिशा को उत्तर पश्चिम दिशा के नाम से जाना जाएगा। ये दिशा दक्षिण यहाँ है, पश्चिम यहाँ है, दोनों के बीच में होने के कारण इसको क्या कहा जाएगा? दक्षिण पश्चिम दिशा। फिर इधर की बात करें, ये दिशा दक्षिण और पूर्व के बीच होने के कारण इसको दक्षिण पूर्व में। चार दिशाएं तो पहले बताई, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। चार दिशाएं हो गई, उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व। और नौवीं, आठ, दसवीं दिशा आकाश और पाताल। इस प्रकार से ये दस दिशाएं हो गई। अब यहां पर भारत की बात करें, भारत ग्लोब पर किस दिशा में हो गया? आपके सामने आंसर है, भारत ग्लोब पर कौन सी दिशा में है? उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है। ठीक है, अब भारत में ही राजस्थान है, ये यहां पर राजस्थान, ये राजस्थान की स्थिति भारत के अंतर्गत। तो ग्लोब पर राजस्थान कौन सी दिशा में हो गया? ग्लोब पर राजस्थान के लिए भी आंसर क्या आएगा? उत्तर पूर्व दिशा। आंसर निकला आपके कि ग्लोब पर राजस्थान कौन सी दिशा में स्थित है, तो ग्लोब पर राजस्थान कौन सी दिशा में हो गया? ग्लोब पर राजस्थान उत्तर पूर्व दिशा के अंतर्गत स्थित है। ठीक है, अब आते हैं, ये तो गया ग्लोब पर राजस्थान की स्थिति। क्वेश्चन मैंने आपको दिया था कि भारत में राजस्थान किस दिशा में स्थित है, तो सेम स्थिति यहाँ पर भारत की भी समझ ले हम। ये भारत की स्थिति, ये उत्तर दिशा, ये दक्षिण, ये पूर्व और ये पश्चिम। अब ये वाली दिशा क्या कहलाएगी? भारत की ये दिशा उत्तर और पश्चिम, क्योंकि उत्तर इधर है पश्चिम इधर है, इसके बीच की है, इस कारण से ये दिशा क्या हो गई? उत्तर पश्चिम। तो भारत में राजस्थान कौन सी दिशा में हो गया? उत्तर पश्चिम दिशा में। तो इस तरह से यहां पर आप देखिए कि राजस्थान ग्लोब पर पूछा जाता है जब तो आंसर क्या हो गया, उत्तर पूर्व में, और राजस्थान भारत में पूछा जाता है तो भारत के लिए आंसर क्या हो गया, उत्तर पश्चिम दिशा में। क्लियर माइंड में? तो ये बेसिक, ये भी तो बहुत सारा इसमें डिटेल है, ये बहुत एलिमेंट्री मैं आपको समझा रहा हूँ कि ये छोटी छोटी सी चीजें जो हम जब समझ जाते हैं तो फिर हमें कोई रटने की जरूरत नहीं पड़ती कि राजस्थान की स्थिति कहाँ पर कैसे किस रूप में है, क्यों है, वो सब चीजें अपने आप ही इसके अंतर्गत निकलती है। अब मैं ले चलता हूँ राजस्थान के ऊपर थोड़ा सा आपको एक देखो यहाँ पर थोड़ा सा और मैं समझाता हूँ। उत्तरी गोलार्ध में भारत और राजस्थान है, तो उत्तरी गोलार्ध के सारे अक्षांश, चाहे वो अक्षांश यहाँ पर हो चाहे यहाँ हो, कहीं पर भी हो, वो सारे अक्षांश उत्तरी अक्षांश के नाम से ही जाने जाएंगे। अब चाहे वो भारत के दक्षिण में आ रहा अक्षांश तो भी उसको क्या लिखेंगे, उत्तरी अक्षांश, और चाहे उत्तर में आ रहा है तो भी क्या लिखेंगे, उत्तरी अक्षांश। अगर इस भूमध्य रेखा के नीचे कोई होता तो फिर वहां पर सभी दक्ष ये अक्षांश कौन से होते, दक्षिणी अक्षांश। ठीक है, ये तो हो गई अक्षांश की बात। अब आते हैं एक और है यहां पर, उसका नाम है देशांतर। अब देशांतर किसे कहते हैं? अक्षांश में तो हमने पढ़ा है पूरब से पश्चिम की ओर मिलाने वाली काल्पनिक रेखा। पूरब से पश्चिम की ओर मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को हमने अक्षांश नाम दिया, उसका बिल्कुल अपोजिट। अब यहां पर अपोजिट क्या हो गया, उत्तर से दक्षिण की ओर मिलाने वाली काल्पनिक रेखा। उत्तर में यहां पर ये उत्तरी ध्रुव कहलाता है, दक्षिण में ये दक्षिणी ध्रुव कहलाता है। तो उत्तर और दक्षिण अर्थात दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा, ये देखिए मैंने ऊपर से अर्थात उत्तर से दक्षिण की ओर मिलाया, तो उत्तर से दक्षिण की ओर मिलानी जाने वाली इन काल्पनिक रेखाओं को देशांतर रेखाओं के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से यहां पर दो क्वेश्चन, यहां पर अक्षांश रेखा तो क्या हो गई, पूरब से पश्चिम की ओर, और देशांतर क्या हो गया, उत्तर से दक्षिण की ओर। तो इस तरह से ये उत्तर से दक्षिण की ओर हम रेखाएं खींचेंगे, ये सारी की सारी लाइनें देशांतर या लॉन्गिट्यूड के नाम से जाना जाएगा। क्लियर?
ये हमारे पृथ्वी के ध्रुव हो गए। तो दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाओं को देशांतर रेखाओं के नाम से पुकारा जाता है। अब बात करते हैं, अगर ये लाइन है हमने बिल्कुल बीचों बीच खींच रखी है उत्तर से दक्षिण की ओर, तो इस रेखा के कारण पृथ्वी दो बराबर भागों में बट रही है, नहीं बट रही है? यहां पर भी दो भागों में बट गई, एक भाग पृथ्वी का इधर वाला हो गया, ये वाला पार्ट, एक भाग ये हो गया, ये वाला भाग। तो अब देखो यहां पर देशांतर के कारण पृथ्वी दो भागों में बट गई, इधर वाला भाग पूर्वी भाग और इधर वाला भाग ये पश्चिमी भाग। तो देशांतर के कारण भी पृथ्वी दो भागों में बट रही है, अर्थात पूरब और पश्चिमी भाग के अंतर्गत, और अक्षांश के कारण भी पृथ्वी दो भागों में बट रही है, उत्तर और दक्षिण के अंतर्गत। तो इस तरह से पूर्व और पश्चिम के अंतर्गत देशांतर के कारण बटा, तो इधर वाले सारे देशांतर कौन से देशांतर कहलाएंगे? पूर्वी देशांतर। इधर वाले सारे देशांतर कौन से कहलाएंगे? पश्चिमी देशांतर। अब ये भारत की स्थिति अभी हमने यहां पर पढ़ी थी, यहां समझी थी। इसका मतलब अक्षांश आए जब तो सारे के सारे उत्तरी अक्षांश, और देशांतर आए तो सारे के सारे पूर्वी देशांतर। इसलिए ध्यान रखना है, राजस्थान के देशांतर का मान रखना है तो भी आपको पूर्वी देशांतर बोलना है, और भारत के अंतर्गत भी अगर हमें देशांतर बोलना है तो पूर्वी देशांतर, और अक्षांश बोलना है तो दोनों ही यहाँ पर, चाहे वो उत्तर का हो चाहे दक्षिण का हो, यहाँ पर भारत के लिए और राजस्थान के लिए अक्षांश का मान सदैव उत्तरी अक्षांश के रूप में ही लिखा जाएगा। अब हम बात करते हैं राजस्थान की। राजस्थान किन किन अक्षांशों के बीच में, किन किन देशांतरों के बीच स्थित है और राजस्थान की पोजीशन क्या है। तो सबसे पहली चीज, आपको राजस्थान अगर समझना है तो राजस्थान का नक्शा बनाना आपको आना चाहिए, क्योंकि जब तक आप इसका मैप तैयार खुद नहीं करोगे, तैयार मैप से कभी तैयार नहीं होती, ध्यान रखना है। आप चाहे टूटा फूटा बांका टेढ़ा कैसा भी बनाए, अपने हाथों से नक्शा बनाएं, ताकि हाथों से बने हुए नक्शे को आराम से आप खुद समझ सकोगे और कभी भी भूलोगे नहीं। वो कैसा भी बनाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ना है, हमें इनको तैयार करना है, अपने आप को तैयार करना है कि मुझे किसी तरह का क्वेश्चन पूछे और मेरा कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो, इस कारण से उसको हम खुद तैयार करें, इस प्रकार की प्रैक्टिस आपको करनी है। अब मैं यहाँ पर मैं राजस्थान का एक नक्शा डायग्राम कर रहा हूँ, उसी के आधार पर मैं आपको समझाता हूँ कि यहाँ राजस्थान की क्या पोजीशन है, कहाँ पर है, कैसे है, किस।
ये एक आउटलाइन हम राजस्थान का तैयार करते हैं। अब इसके आधार पर हमें राजस्थान के बारे में पढ़ना है, राजस्थान कैसे, कहाँ पर, किस रूप में स्थित है। अब देखिए आप, ये दक्षिण दिशा है, ये दक्षिण दिशा यहाँ पर, ये एकदम दक्षिण में, ये उत्तर दिशा, ये एकदम उत्तर का है। अब आप देखो, मैंने आपको बताया था ये लाइन खींच रहे हैं, किधर से किधर खींच रहा हूं मैं, पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व की। हमने पढ़ा है पूर्व से पश्चिम खींचे या पश्चिम से पूर्व की ओर खींचे, पूर्व से पश्चिम की ओर खींची गई काल्पनिक रेखाओं को क्या बोलते हैं, अक्षांश रेखा। अब ये अक्षांश रेखा चाहे वो राजस्थान के दक्षिण में हो चाहे राजस्थान के उत्तर में हो, अक्षांश रेखा सदैव मैंने आपको बताया, अभी एक समझाया कि अक्षांश रेखा क्या होगी, उत्तरी अक्षांश। तो यहां पर राजस्थान की ये अक्षांश से विस्तार देखिए आप, ये दक्षिण में है, ये राजस्थान शुरू होता है तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट से और कहां तक फैला हुआ है, तीस डिग्री और बारह मिनट तक। क्वेश्चन बन गया, राजस्थान का अक्षांश से विस्तार बताइए। तो राजस्थान का अक्षांश से विस्तार तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट तक। अब भी मैंने आपको पहले बताया कौन सा अक्षांश होगा, उत्तरी अक्षांश। ये भी उत्तरी अक्षांश और ये भी उत्तरी अक्षांश। इस प्रकार से राजस्थान का अक्षांश से विस्तार आपको सिंपल क्वेश्चन तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट, जीरो तीन क्यों लिखा ये भी समझाता हूं। मैंने आपको बताया था कि प्रत्येक डिग्री को हमने मिनट में बांट रखा है, कितने मिनट में, साठ मिनट में। इसलिए आप यहां से शुरू एक करते दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ तक कोई भी अगर आप मिनट का मान लिख रहे हैं तो नौ तक आपको सबके आगे जीरो संख्या लिखनी है। इसलिए एक से लेकर नौ तक के आगे क्या लिखेंगे, जीरो, और दस में अपने आप ही यहाँ पर टू डिजिट आ जाता है, उसमें फिर हमें यहाँ पर जीरो साथ में आगे लिखने की आवश्यकता नहीं है। इसलिए आप कभी भी अगर यहाँ पर मिनट लिखें तो वहां पर अगर पांच मिनट है तो जीरो पांच लिखना है, वहां पर केवल पांच कभी भी नहीं लिखना, क्योंकि मिनट भी सदैव डबल डिजिट में ही लिखा जाएगा। इस कारण से एक से लेकर नौ तक को आपको ये सारे सबके आगे जीरो लिखना है, इसीलिए मैंने यहाँ पर जीरो तीन लिखा है। तो राजस्थान तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट से लेकर तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश के अंतर्गत स्थित है। अब आते हैं देशांतर। देशांतर मैंने आपको बताया था उत्तर से दक्षिण की खींचते हैं, ये उत्तर से दक्षिण मैंने लाइन खींची तो यहाँ पर ये देशांतर। तो अब देखो आप, ये लाइन उनहत्तर डिग्री और तीस मिनट से लेकर यहां तक राजस्थान है अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट तक। तो इस प्रकार से राजस्थान का देशांतरीय विस्तार क्या हो गया, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से लेकर अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट। मैंने आपको अभी समझाया कि यहाँ पर देशांतर राजस्थान के लिए, भारत के लिए क्या आएगा, पश्चिम आएगा या पूरब आएगा। तो भारत आ जाए या राजस्थान आ जाए, देशांतरीय मान सदैव भारत के लिए और राजस्थान के लिए पूर्व आएगा। इस कारण से यहाँ पर ये पूर्वी देशांतर, चाहे इधर वाला है तो भी पूर्वी देशांतर। तो इस प्रकार से राजस्थान किन देशांतरों के बीच विस्तृत है, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य। और किन अक्षांशों के बीच स्थित है, तो तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट से लेकर तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांशों के मध्य विस्तृत। अब यहाँ एक और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ये तो कि अक्षांश है कि किन किन अक्षांशों के बीच है, परंतु अगर क्वेश्चन आ जाता है कि राजस्थान जो फैला हुआ है कितने अक्षांशों के बीच फैला हुआ है, अर्थात अक्षांशीय विस्तार टोटल कितना है, एक है, दो है, दस है, पांच है, कितना है। तो अब आपको ऐसा मान ज्ञात करना है तो तेईस से लेकर तीस वाले के बीच में टोटल मान का माइनस करना है। तीस बारह में से तीस तेईस जीरो तीन को माइनस करोगे तो यहाँ पर मान आएगा साठ डिग्री जीरो नौ मिनट, अर्थात राजस्थान का ये अक्षांश विस्तार अगर आता है साठ डिग्री जीरो नौ मिनट। जब आपको तीस बारह में से तेईस जीरो तीन को माइनस करोगे तो इसके अंतर्गत आपका ये मान आएगा साठ डिग्री जीरो नौ मिनट। तो दो तरह के क्वेश्चन बन गए आपके लिए। अब देखिए दो तरह के क्वेश्चन क्या क्या बन गए। पहला तो अक्षांश विस्तार कितना है, राजस्थान का अक्षांश विस्तार कौन कौन सा या किन किन अक्षांशों के बीच है, तो तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट से लेकर तीस डिग्री बारह मिनट के बीच है। अब आता था कि राजस्थान का यहाँ पर अक्षांश विस्तार टोटल कितना है, राजस्थान का अक्षांश विस्तार टोटल मान आएगा साठ डिग्री जीरो नौ मिनट। फिर आता है देशांतरीय विस्तार। अगर देशांतरों की संख्या यहाँ पर पूछी जा रही है तो उनहत्तर डिग्री तीस मिनट अठहत्तर सत्रह आ रहा है, परंतु अगर यहाँ पर विस्तार टोटल पूछा जाता है तो इनका मान आएगा आठ डिग्री और सैंतालीस मिनट। इनके बीच में राजस्थान देशांतरीय रूप में फैला हुआ है। तो इस प्रकार से आप यहाँ ध्यान रखिए, ये संख्या भी पूछ ली जाती है बहुत सी बार कि कितने देशांतरों के बीच फैला हुआ है या कितने अक्षांशों के बीच फैला हुआ है। तो इस आधार पर हम इनका आंसर दे सकते हैं कि कितने अक्षांश और कितने देशांतरों के बीच में ये राजस्थान फैला हुआ है। <clears throat> अब देखो आप, राजस्थान की चौड़ाई यहां से लेकर के यहां तक, चौड़ाई सदैव ध्यान रखिए, चौड़ाई सदैव होती है पूर्व से पश्चिम की ओर और लंबाई होती है उत्तर से दक्षिण की ओर। तो पूरब से पश्चिम की ओर ये चौड़ाई है आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। तो राजस्थान की चौड़ाई कितनी हो गई, आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। ठीक है, हमेशा उत्तर से दक्षिण की ओर लंबाई होती है और उत्तर से दक्षिण की ओर लंबाई है आठ सौ छब्बीस किलोमीटर। इसका मतलब राजस्थान की लंबाई चौड़ाई से कम है, लंबाई 826 किलोमीटर ही है और चौड़ाई इसकी आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है। क्लियर? तो कभी भी कोटेशन भी दिया जा सकता है कि लंबाई चौड़ाई बराबर है या कम ज्यादा है, तो आपको ध्यान रखना है लंबाई कम है और राजस्थान की चौड़ाई ज्यादा है। अब आते हैं इसका आकार कैसा है। राजस्थान की आकृति भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान की शेप कैसा है, आकार कैसा है। तो ये आपके सामने राजस्थान के चित्र मैंने बना रखा है। इस आधार पर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है इसका आंसर देना तो आप क्या दोगे कि राजस्थान की आकृति कैसी है। तो राजस्थान के अंतर्गत अगर हम देखते हैं तो राजस्थान के अंतर्गत चार भुजाएं दिख रही है और चार भुजाएं मतलब चार कोण दिख रहे हैं इसके। चार भुजाएं होने के कारण बोलते हैं चतुर्भुज। चतुर्भुज है चार भुजाएं होने के कारण, एक दो तीन चार, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम यहाँ पर। अब ये चारों भुजाओं के कोण समान नहीं, अगर समान होते जब तो समकोण बोल देते हैं, परंतु समान नहीं है तो समान नहीं होने पर उस कोण को बोलते हैं विषम कोण।
इसलिए यहां पर आकृति अगर आ जाता है राजस्थान की कि राजस्थान की आकृति किस प्रकार की है, तो उसका आंसर क्या हो गया? विषम कोण चतुर्भुज के समान। अगर कोण समान होते तो समकोण चतुर्भुज कहलाता, परंतु कोण समान नहीं, इस कारण से राजस्थान की आकृति कैसी मानी जाती है? विषम कोण चतुर्भुज के समान इसकी आकृति मानी जाती है। क्लियर? तो इस तरह से अब देखो वापस सारे आते हैं। क्वेश्चन पहला, राजस्थान ग्लोब पर किस दिशा में स्थित है? राजस्थान ग्लोब पर उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन, राजस्थान भारत में किस दिशा में स्थित है? राजस्थान भारत में उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित है। तीसरा क्वेश्चन, राजस्थान किन किन अक्षांशों के बीच विस्तृत है? अक्षांश विस्तार तेईस डिग्री जीरो तीन मिनट से लेकर तीस डिग्री बारह मिनट के अंतर्गत राजस्थान फैला हुआ है। फिर क्वेश्चन, राजस्थान का अक्षांश विस्तार कितना है? तो साठ डिग्री जीरो नौ मिनट इसका अक्षांशीय विस्तार है। <clears throat> फिर आते हैं देशांतरीय कि राजस्थान किन किन देशांतरों के बीच स्थित है। उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतरों के बीच विस्तृत है। फिर आता है राजस्थान में देशांतरीय विस्तार कितना है? तो आठ डिग्री सैतालीस मिनट राजस्थान का देशांतरीय विस्तार है। राजस्थान की लंबाई कितनी है? आठ सौ छब्बीस किलोमीटर। राजस्थान की चौड़ाई कितनी है? आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। राजस्थान की आकृति कैसी है? विषम कोण चतुर्भुज के समान राजस्थान की आकृति। क्लियर यहां तक आपको? अब आते हैं इसमें राजस्थान में आगे कि राजस्थान का कुल क्षेत्रफल कितना है, एरिया।
राजस्थान का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो राजस्थान का कुल क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर। राजस्थान का कुल क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर। अगर ये तो आ गया वर्ग किलोमीटर में, इसी को अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ग मील में इसका एरिया कितना है, एक लाख बत्तीस हजार एक सौ उनतालीस पॉइंट दो सौ सत्रह वर्ग मील, एक लाख बत्तीस हजार एक सौ उनतालीस पॉइंट दो सौ सत्रह वर्ग मील राजस्थान का कुल क्षेत्रफल है। तो इस प्रकार से राजस्थान का क्षेत्रफल दो तरह का क्वेश्चन दे सकते हैं, दो तरह से पूछा जा सकता है। वर्ग किलोमीटर में आता है तो तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर, और अगर माइल में पूछा जाता है तो एक लाख बत्तीस हजार एक सौ उनतालीस पॉइंट दो सौ सत्रह वर्ग मील, यह राजस्थान का एरिया माना जाता है। अब क्वेश्चन आता है ये एरिया भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो भारत में जितना क्षेत्रफल है उसका दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत, दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत अकेले राजस्थान में। अब देखो आप सोचो, राज भारत के अंतर्गत वर्तमान में अट्ठाईस राज्य, पहले उनतीस थे, अब अट्ठाईस राज्य हो गए। अट्ठाईस राज्यों के अंतर्गत में से अकेले राजस्थान में पूरे भारत का दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत भाग अर्थात अकेले राजस्थान में है। इस कारण से क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से क्वेश्चन बन गया, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान या क्वेश्चन क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा राज्य सबसे बड़ा राज्य माना जाता है? तो कौन सा राज्य सबसे बड़ा हो गया? राजस्थान। राजस्थान में क्षेत्रफल पूरे भारत का कितना भाग हो गया? दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत भाग, या आपको वन अपॉइंट टेन पार्ट दे दे, एक बटा दस भाग, अर्थात दोनों सही, यहाँ पर एक बटा दस भाग अकेले राजस्थान के अंतर्गत पाया जा रहा है। तो इस तरह से यहाँ पर क्षेत्रफल के आधार पर आपको ये क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन ये भी ध्यान रखना है कि क्षेत्रफल के आधार पर इसमें क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है और कैसे इसका आंसर दिया जा सकता है। अब आते हैं, ये तो क्या राजस्थान का क्षेत्रफल। अब बात करते हैं राजस्थान की सीमा। क्योंकि राजस्थान किसी भी समुद्र के आसपास नहीं है, इसलिए राजस्थान की पूरी सीमा स्थलीय सीमा लैंड बाउंड्री के नाम से ही जानी जाती है। <clears throat> राजस्थान की पूरी सीमा कौन सी सीमा कहलाती है? स्थलीय सीमा। तो क्वेश्चन बन गया, राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो राजस्थान के स्थलीय सीमा की लंबाई है पांच हजार नौ सौ बीस किलोमीटर।
अब आपके क्वेश्चन मन में आता है कि भाई ये सीमा कहाँ से कहाँ तक है, तो आप कहीं से भी शुरू हो जाओ, जहाँ आपका मन करे वहां से शुरू होंगे और वहीं पर वापस आ जाते हैं। सिंपल सा, जैसे मान लीजिए यहाँ से शुरू हुए तो यहाँ से हम इसके बाउंड्री बाउंड्री चलेंगे, ये पूरी बाउंड्री करेंगे तो ये टोटल दूरी कितनी आ जाएगी, 5920 किलोमीटर। ओके, हम बाकी कल पढ़ेंगे, अगले क्लास में पढ़ेंगे, भी बहुत कुछ है। ये एक यहाँ पर इंट्रोडक्शन है केवल। इसमें ऐसे अगर आप एक एक चीज पढ़ते चलोगे कोई भी चीज हमारी छूटेगी नहीं और हर एक एक क्वेश्चन का आंसर अपने आप निकलता चलेगा, रटने की कोई भी जरूरत नहीं रहती है। सब चीजें अभी इसमें नदी नाले झीलें तालाब राजा महाराजा रियासतें सब कुछ अपने आप इसके अंतर्गत आती जाएगी। राजस्थान एक बार हम यहाँ पर जब बेसिकली अगर पढ़ते हैं तो सब चीजें अपने आप इसके अंतर्गत निकाल सकते हैं और उसका आंसर बहुत आराम से कर सकते हैं। ओके।